हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर पॉल प्रितकोर आपकी नूट्रिशन एक्सपर्ट वर्ल वुमेंज टीवी के आपकी सेहत कारेक्रम में आप सब का स्वागत है आज का टॉपिक है नूट्रल मिलेट्स हमने पिछली बारी कवर किया था कि पॉजिटिव मिलेट्स क्या ह होते हैं आज हम बात करेंगे कि नूट्रल मिलेट्स क्या होते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि नूट्रल मिलेट्स टेहाफ इमेंस नूट्रिशन कंटेंट बट इन में मेरिशनल प्रॉपर्टीज नहीं होती यह कोई भी प्रकार की डिजीज को प्रिवेंट कर सकते बर इनकी nutrition value बहुत जादा है ये भी पांच प्रकार की होते हैं मैंने जैसे आपको बताया था पहले बाजरा जुआर मकी रागी और चना तो आज हम बात करेंगे रागी के बारे में रागी क्या है कैसी दिखती है और इसके लाब क्या है रागी एक ऐसा ग्रीन है जो क आपको पहले पर पताया जो रेड कलर का होते हैं उसमें बहुत जादा iron content होते हैं तो जिनको भी जिनकी बाड़ी में भी हीमोगलोबिन कम है उनमें ये बहुत जादा beneficial है इसके इलावा रागी में विटामिन ई विटामिन सी बहुत मात्रा में पाया जाता है तो यह हमारी स इसके इलावा रागी इस ग्ल्यूटेन फ्री तो जिन लोगों को भी डाइबेटीज जैंओ बीसेटी की प्रॉबलम में यह उनमें भी बहुत जादा बेनिफिशल है तो यह वेट को मेंटेन करने में वेट को कंट्रोल करने में इस वेरी हेलपफुल इसके इलावा रागी इस रिच सोर्स और फाइबर तो यह हमारी डाजेशन में प्रॉपर बॉडी की डाजेशन में हेल्प करता है मोरोवर जिनको भी आईबीयस की प्रॉबलम में जिसको कहते है इरिटेट बाउल सिंड्रोम उनमें इस वेरी वेरी बेनिफिशल मोरोवर इट हैपस गंट्रोल इनकोलेस्ट्रोल इन बोड़ी ब्लद शूगर को गंट्रोल करने जाके के लिए उस बॉड़ी की वेट को मेंटेन करने के लिए रागी इस वेरी बैनिफिशिल रागी इस रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम आयरन तो इस ओवर अवेरी वेरी गुड मिलेट इसके लावा रागी में बहुत यूनिक प्रॉपर्टी यह वह प्रॉपर्टी है मूट को अपल प्रॉड लेकर आएं तो रागी ऐसा मिलेट है जो कि हमारी बॉड़ी को आयरन प्रोवाइट करता है कैल्शियम प्रोवाइट करता है ब्लड में शूगर को कंट्रोल करके रखता है इस हाइले रिच इन फाइबर रिच इन विटामिन्स एंड येस कीप सार मूड अपलिफ तो ये थे रागी की बेनिफिट्स और आप इसको कैसे यूज कर सकते हैं आप इसको अपने आटे में डाल के यूज कर सकते हैं आप इसके चपाती खा सकते हैं रागी की आप स्मूदी पी सकते हैं रागी को आप रागी की आप चिल्ला बना सकते हैं तो रागी को आप कोई भी प्रकार का question है तो आप हमें मारे comment box में जरूर पूछिए आज के लिए पस इतना ही धन्यवाद अगली बारी मिलते हैं आपको एक नए topic के साथ